प्रदेश में सेब सीजन की रफ्तार जोर पकडने वाली है ऐसे में सड़कों के दुरुस्तिकरन की चिंता बाखवानों के साथ कॉंग्रिस के राष्टर प्रवक्ता कुल्दिप सिंग राथहौर को वही सथाने लगी है जिसके चलते संबंधित विभागिये अधिकारियों क इस दिशा में कारियों को जल्द पूरा करने का आगर है कुल्दिप सिंग राथहौर ने पत्रकारों से अनाफचारी का बाखशित में किया वही मध्यप्रदेश में चुनावी प्रचार में जुटे राथहौर ने कहा कि दूसरे चरन की यात्रा 24 जून से शुरू होगी और मध्यप्रदेश में कॉंगर्स पार्टी की वापसी निश्चित होगी को में स्लिप्स आ रहे हैं या सड़के ठूटी फूटी है उनको करने का काम करें यह हो भी रहा है लेकिन क्योंकि आगे बरसात का भी मौसम में मौनसून आने वाली है तो हमने इस पश्च रूप से कहा है कि बारिश की वज़ा से भी जो है कहीं सेब सीजन में जो है बादा करूंगा आशिगरी में दोरे का कारे करम बना रहा हूं और हमारा यह परियास रहेगा कि हमारा जो एपल से जने वो बगैर किसी व्यवधान के संपन हो देखिए मैं आपके ध्यान में लाना चाहते हूं कि यह जो रोड यह लगभग डेट वर्ष पूरो जो है वहां का हम जल्दी से जल्दी निर्वान करें और आपने देखा होगा कि पिछले दिनों हिमाचल परदेश में जो है काफी बारिशे होती रही जिससे जो काम है वो बीच में बादा जो है आती रही इस रोड का एक पॉर्षन लगभग पूरा हो गया था और अचानक जो दूसरा भाग है वहां काफी बड़ा सिल्प आया और पूरी रोड जो है शती गरस्त होगी और यह याता यात के लाइक नहीं रही कल पिछले कल जो हमारे लोग निर्मान मंत्री है विक्रमेदिते सिंग जी वो भी उस खेत्र में गया और हमने सारे जो ऑफिसर्ज हैं हमारे चीफ को हैं सब लोगों से हमारी बैठक हुई और ये निया गया कि हम वहां वैलिग्रिज जो है का निर्मान करेंगी और हमने हिदाइत दी है और हमें इस बात का आश्वासन दिया गया है कि एक हफ़ते के अंदर अंदर वैली ब्रिज जो है वहां लगा दिया जाएगा ताकि याता यात को जो है सुचारू रूप से शुरू किया जा सके और बाकी जो काम वहां चल रहा है उसके लिए भी हमने निर्देश दिये कि उस काम को भी जल्दी से जल्दी जो है पूरा करने का प्रियास करें अब आप सही है कि पिछले लग बग साथ आठ सालों से काम जो चल रहा है लेकिन पूरा नहीं हो पाया और मैंने तो बनने के बाद बार-बार मैंने दौरे किये उस खेतर के दौरे किये और खुद भी जाकर मैं साइट में गया थोड़ा सा जो वेवधान आया वहां भी एक स्लिप आया जिस वज़े से सड़क शतिगरस्त हुई और रिवाइज जो अस्टिमेट है वो केंदर सरकार को बेजा गया क्योंकि ये नेशनल हाइवे अथार्टी ऑफ इंडिया के अंतरगत है लेकिन अगर दिली से पैसा नहीं भी आ रहा है तो कोई विकल्पिक ववस्ता करनी जरूरी है क्योंकि बगैर पैसे के तो रोड बनेगा नहीं तो हम उस ववस्ता में जूटे जैसे ही पैसे का बंटन होता है या प्रबंध होता है इस रोड को जो है हम सुचारू रूप से पूरा करने का जो है रियास करें चर्ण पूरा हुआ है दोरे का तो उसमें लग भग मैंने दस से बारा चुनाओ शेत्रों में गया हूं और अभी मेरा जो दूसरा चर्ण है वो 24 तारीके बाद जो है फिर से शुरू होने वाला है अभी तक मैंने देखा है कि जिस दंग से मैंने लोगों में वहां जोश देखा मुझे पूरा विश्वास है कि मद्या परदेश में कॉंगरिस पार्टी की जो वापसी है वो पिलकुल ते हैं